बयान अठारा अब महराज शीवदत की महफिल का हाल सुनिए महराज शीवदत सी महफिल में आ विराजे रमभा के आने में देर हुई तो एक चौपदार को कहा कि जाकर उसको बुला लाएं और चेतराम ब्रह्मन को तेजसी को लाने के लिए भेजा थोड़ी देर बाद चौपदार ने आकर अर्स किया कि महराज रमभा तो अपने डेरे में नहीं है कहीं चली गई महराज को बड़ा ताज्जूब हुआ क्योंकि उसको जी से चाहने लगे थे दिल में रमभा के लिए अफसोस करने लगे और हुक्म दिया कि फौरन उसे तलाश करने के लिए आदमे भेजे जाए इतने में चेतराम ने आकर दूसरी खबर सुनाए कि कैत खाने में तेजसी नहीं है अब तो महराज के होश उड़ गए सारी महफिद दंग हो गए कि अच्छी गाने वाली आई जो सभी को बेवकूफ बना कर चली गई गसिटा सी और चुन्नी लाल अईयार ने अर्स किया महराज बेशक वो कोई अईयार था जो इस तरह आकर तेजसी को छुड़ा ले गया महराज ने कहा ठीक है मगर काम उसने काबिल इनाम के किया अईयारों ने भी तो उसका गाना सुना था महफिद में मौजूद ही थे उन लोगों के अकलिपर क्या पत्थर पढ़ गए थे कि इसको ना पैचाना लानत है तुम लोगों के अईयार कहलाने पर ये कहकर महराज गम और गुस्से से बरे हुए उठकर महल में चले गए महफिद में जो लोग बैटे थे उन लोगों ने अपने घर का रास्ता लिया तमाम शहर में बात फैल गई जिदर देखिये यही चर्चा थी दूसरे दिन जब गुस्से में बरे हुए ये सुनकर महराज को और भी ताज्युब हुआ हुक्म दिया कि बहुत से आत्मी जाएं और उनको पकड़ लावे पर चौपदार ने अर्ज किया महराज इस तरह वो गिरफतार ना होंगे भाग जाएंगे हाँ गसिटा सी और चुनी लाल मेरे साथ चले तो मैं दूर से इन लोगों को दिखला दूँ ये लोग कोई चालागी करके उन्हें पकड़ ले महराज ने ऐसी तरकिप को पसंद करके दोनों आयारों को चौपदार के साथ जाने का हुक्म दिया चौपदार ने उन दोनों को लिए हुए उस जंगल पहुँचा जिस जंगल में उसने तेजसी का निशान देखा था पर देखा कि वहाँ कोई नहीं है तब गसेटा सी ने पूछा अब किदर देखें चौपदार ने कहा किया ये जरूरी है कि वो तब से अब तक इसी पेड़ के नीचे बैठे रहें इदर उदर देखिये कहीं होंगे ये सुन गसेटा सी ने कहा अच्छा चलो तुम ही आगे चलो वो लोग इदर उदर ढूणने लगे इसी समय एक अहिरिन सीर पर खचिये में दूद लिये आती नजर पड़ी चौपदार ने उसको अपने पास बुला कर पुछा कि तुने इस जगह कहीं एक औरत और एक मर्थ को देखा है उसने कहा हाँ हाँ उस जंगल में मेरा एक अडार है बहुत सी मेरी गाय भैसी वहां रहती है अभी मैंने उन दोनों को पांच दो पैसे का दूद बेचा है और बाकी दूद लेकर शहर बेचने जा रही हूँ ये सुनकर चौपदार बतोर इनाम के चार पैसे निकाल के उसको देने लगा मगर उसने इंकार गिया और कहा कि मैं तो सेंद के पैसे नहीं लेती लगी चौपदार ने उन दोनों यारों से कहा आईए आप भी लीजिए उन दोनों यारों ने कहा हमारा जी नहीं चाहता वो बोली अच्छा आपके खुशी चौपदार ने दूद पिया और तब फिर दोनों यारों से कहा वाह क्या दूद है शहर में तो रोज आप पीते ही हैं भला आज इसको भी तो पीकर मज़ा देखिए उसके जित करने पर दोनों यारों ने भी दूद पिया और चार पैसे दूद वाली को दिये अब वो तिनों तेजसी को ढूडने चले थुड़ी दूर जाकर चौपदार ने कहा नजाने क्यों मेरा सीर घुमता है गसेटासी ने कहा मेरी भी यही दशा है चुन्नी लालत कुछ कहना ही चाहते थे कि गिर पड़े इसके बाद चौपदार और गसेटासी भी जमीन पर गिर पड़े दूद बेचने वाली बहुत दूर नहीं गई थी उन तीनों को गिरते देख दोड़ती हुई पास आई और लख लखा सुंगागर चौपदार को होशियार किया वो चौपदार तेजसी थे जब होश में आए अपनी असली सूरत बना ली इसके बाद दोनों की मुश्के बांध गट्री कस एक को चपलाने और दूसरे को तेजसी ने पीट पलादा और नौगड का रास्ता लिया